नमस्कार दोस्तों, Chartmojo के नई वीडियो में सभी का स्वागत है। आज के सेशन के अंदर सेकंड गैप देखने मिला और सेकंड गैप में ऐसा लग रहा था ऊपर का जो गैप रह गया है वो भर जाएगा। 22,525 का जो गैप है वो फिल होने का एक अच्छा प्रोबेबिलिटी था आज के दिन, लेकिन market पूरे दिन साइडवेज था। अब दोस्तों ये साइडवेज जो था market उसमें रिलायंस का कंट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा था। रिलायंस पूरे टाइम नेगेटिव में रहा। इसका थोड़ा निफ्टी का स्मॉलर टाइम फ्रेम का चार्ट देखते हैं तो हम देख सकते हैं एक रेक्टेंगल फॉर्मेशन है। अब इसको नेगेटिव नहीं देखना चाहिए, एक अच्छा कंसोलिडेशन हो गया क्योंकि हम देख रहे हैं दो दिन से लगातार निफ्टी बढ़ रहा था तो एक हॉल्ट हुआ और अब आने वाले एक से दो दिन में गैप फिल की प्रोबेबिलिटी अभी भी बनी हुई है। ये जो रेड कैंडल आपको दिख रही है इससे ज़्यादा इश्यू नहीं लग रहा है, ऐसा चार्ट स्ट्रक्चर अभी भी इंटैक्ट है। तो 22,450 का जो लेवल है वो इंपॉर्टेंट है, वो निकलने के बाद मेरे हिसाब से ऊपर का जो गैप है वो फिर से एक अटेम्प्ट मारेगा 22,525 का और उसके बाद 22,600 का। नीचे के साइड ऐसा कोई व्यू लगता नहीं क्योंकि नीचे के साइड अगर हम देखें तो एक गैप ज़रूर है, छोटा सा एक गैप रह गया है। कोई अगर न्यूज़ फ्लो रहेगा वॉर रिगार्डिंग या मैक्रो के अंदर कुछ अगर डेवलपमेंट हुआ नया तो ही है पॉसिबल, अदरवाइज फिलहाल स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा लग रहा है। यही सेम स्ट्रक्चर बैंक निफ्टी पे बना है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे बैंक निफ्टी पे भी सिमिलर स्ट्रक्चर है, एक gap up opening second day पे, ऊपर का गैप इसने भी अटेम्प्ट किया, 48,550 पे गैप है। अगर नेक्स्ट सेशन में 48,300 निकालता है तो फिर तो फाइनली फिल हो जाना चाहिए यहाँ पे गैप। तो 48,300 निकला तो गैप फिल होने का काफ़ी एक हाई प्रोबेबिलिटी है 48,500 पे। उसके बाद 48,800 के लेवल देख सकते हैं। नीचे के साइड यहाँ पे भी उतना कुछ खास फोकस नहीं रहेगा। अब दोस्तों नीचे के साइड क्यों हम फोकस नहीं रखेंगे, क्योंकि अब डाउ का चार्ट मैं दिखाता हूँ। दो चीज़ें हैं, डाउ का जो बिहेवियर है वो रिवर्सल का बिहेवियर क्लियर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे रिवर्सल कंफर्म होते हुए दिखाई दे रहा है आज के ट्रेडिंग सेशन में। और 38,600 के ऊपर अगर आज डाउ बंद हो जाता है तो ये एक कंफर्मिंग सिग्नल हो जाएगा कि डाउ अब थोड़ा रिवर्स करके थर्टी एट छः सौ के बाद क्लोजिंग के बाद थर्टी नाइन पाँच सौ से फोर्टी थाउजेंड की जर्नी फिर से स्टार्ट कर देगा। अभी ये तो हो गया फर्स्ट पॉइंट कि डाउ स्ट्रांग है। सेकंड पॉइंट मिड कैप भी स्ट्रांग है। मिड कैप निफ्टी वन परसेंट ऊपर है आज, इधर भी सेकंड दिन गैप अप देखने मिला। अब वन परसेंट ऊपर होने के बाद अब अपना रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। अब ये भी निकलना चाहिए मेरे हिसाब से फोर्टी नाइन साढ़े सात सौ का ये जो रेजिस्टेंस है फोर्टी नाइन सेवन फिफ्टी, ये लेवल अगर निकल जाएगा तो फिर से ये अपना गैप फिल कर देगा। और ये गैप फिल होने के बाद नया हाई भी लगाने की काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी है क्योंकि करेक्शन काफ़ी कम है मिड कैप निफ्टी के अंदर। तो मिड कैप पे पॉजिटिव रहेंगे। कल के वीडियो में भी यही डिस्कस कर रहे थे कि मिड कैप भी स्ट्रांग रहना चाहिए और यहाँ पे भी गैप फिल होना चाहिए। अभी ये दोनों हमारे लिए पॉजिटिव है, डाउ का रिवर्सल देना और मिड कैप का स्ट्रॉन्ग बंद होना। निफ्टी बैंक निफ्टी पे भले ही थोड़ा प्रेशर देखने मिला। अब यहाँ पे बॉन्ड यील्ड जो है वो ऊपर है और बॉन्ड यील्ड अभी भी कूल ऑफ नहीं हो रही और डॉलर इंडेक्स भी 107 के अब आसपास है, पेनेंट पैटर्न बना रहा है 106 पे। 107.5 का ये जो लेवल है ये इसका प्रीवियस स्विंग हाई है जो हमने सितंबर के अराउंड देखा था। सितंबर अक्टूबर के अराउंड ये जो हाई बने थे दो डॉलर इंडेक्स है वो देखा था। और आपको ध्यान होगा तो अक्टूबर में हमने एक लो लगाया था जहाँ पे थोड़ा सा मार्केट पैनिक हुआ था, जहाँ पे बॉन्ड यील्ड भी काफी ऊपर पहुंच गई थी, आप देख सकते हो अक्टूबर के अराउंड। तो ये सिचुएशन पर ही थोड़ा इशू आ सकता है मार्केट में, बट इसके अलावा वॉर रिगार्डिंग जो भी न्यूज़ फ्लो थे वो बंद हो गए, इस वजह से मैंने ऐसा क्रॉस किया नीचे के लेवल पे। हालांकि कोई नई इंफॉर्मेशन आएगी तो फिर हमें थोड़ा दिक्कत हो सकता है, अदरवाइज यहाँ पे सब कुछ अब सही लग रहा है। अब ब्रेंट की मैं बात करता हूँ, ब्रेंट हमें क्या सिग्नल दे रहा है, ये यहाँ पे नीचे जाने की ओर देख रहा है। यहाँ पे 95 मेरे को लग रहा था कि एक बार आ सकता है, लेकिन हम 92 तक पहुंच गए। यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे एक रिवर्सल देगा और वो ये वाली रिवर्सल मूव आई भी, लेकिन ये न्यूज़ के साथ आई थी कि फिर से कुछ वॉर रिगार्डिंग न्यूज़ थी और जैसे ही न्यूज़ का कुछ ज़्यादा इंपैक्ट नहीं था तो तुरंत क्रूड नीचे आ गया। अब ऐसा लग रहा है क्रूड एनालाइज करते हुए कि ये अपना रिटेस्ट दे देगा 84.5 और 83.5 ये लेवल है, ये आ सकते हैं एक, एक दो डॉलर और नीचे तक आ, क्रूड यहाँ पे एक बार वापस सपोर्ट लेगा। तो ट्रेंड लाइन टूट गई है, इसलिए अब इसके अंदर मैं उतना ऑप्टिमिस्टिक नहीं हूँ। 95 तक लग रहा था, 90 और 95 दो लेवल देखे थे हमने इस ब्रेकआउट पे, मैंने यहाँ अभी भी हटाया नहीं है, आप वीडियो में देख सकते हैं जब ये कैंडल बनी थी यहाँ पे। लेकिन 90 95 दो लेवल थे, उसमें से 90 आया, 95 में 92 तक ही जा पाया। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर मैं क्यों आपको ये रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि स्ट्रक्चर वीक होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर क्रूड के अंदर वाकई में तेजी होनी थी तो ये ट्रेंड लाइन के नीचे ऐसा बिहेवियर नहीं दिखाना चाहिए था जो आज हमें एक दो दिन में जो देखने मिला। और जो न्यूज़ थी, न्यूज़ के बाद जो ये बड़ी रेड कैंडल की विक बनी, ये भी नहीं बननी चाहिए थी। तो इसका मतलब ये थोड़ा स्ट्रक्चर डैमेज हो सकता है। इमीडिएटली दो डेढ़ दो डॉलर है और उसके बाद हम 82 का लेवल को वॉच करेंगे। 82 गया जिस दिन, फिर हम वापस से इसके लोअर लेवल को देख पाएंगे अगर वो जाता है। अब बात करते हैं काउंटर्स की। अब काउंटर के अंदर एज सच कोई ट्रिगर देखने नहीं मिला। सबसे पहले बात करते हैं जीएसएफसी की। यहाँ पे भी जो एक्सपेक्टेशन था कि आज ब्रेकआउट मिलना चाहिए, अभी तक आया नहीं है ब्रेकआउट, उसको वॉच लिस्ट में रखेंगे। और सीमेंस के अंदर भी ब्रेकआउट नहीं आया, तो दोनों काउंटर के अंदर कुछ हुआ नहीं, लेकिन हम इसको वॉच लिस्ट पे रखेंगे, आने वाले सेशन में आ सकते हैं। जैसे पतंजलि के अंदर हमने देखा था कि एक रेक्टेंगल फॉर्मेशन है, दो दिन तक कुछ नहीं हुआ, तीसरे दिन इसके अंदर एक बार ट्रिगर हमें देखने मिला। तो दोस्तों अब कल के लिए जो एक काउंटर निकाला है, अब मैंने एक ही काउंटर इसलिए निकाला है क्योंकि हमने पिछले आ, पिछले तीन चार वीडियो के अंदर जो काउंटर देखे थे उसके अंदर ब्रेकआउट के बाद फॉलो अप मूव अभी भी थोड़ी लैकिंग है। आई थिंक market अभी भी थोड़ा वेट कर रहा है क्लैरिटी का। तो एक बार के लिए मैं अभी एक ही काउंटर पे फोकस करना चाहूँगा जो रियल एस्टेट सेक्टर्स है, वो है शोभा लिमिटेड का। यहाँ पे कप एंड हैंडल पैटर्न बना है, आप देख सकते हो कप और यहाँ पे हैंडल बना है। आप इसे इनवर्स एच एन एस बोलना चाहो तो भी बोल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे ये टच नहीं हुआ है इसलिए मैं नहीं बोल रहा, लेकिन उतना सब्जेक्टिविटी चलता है। अब इसमें रेक्टेंगल बेस है, इसका मतलब रेक्टेंगल की तरह ही यहाँ पे एक फॉर्मेशन है और उसके बीच में आपको एक कप एंड हैंडल टाइप एक सिमेट्री दिखती है। तो इसका ब्रेकआउट आज हो गया है। अब इसका ब्रेकआउट तो हो गया है, अब इसमें प्ले करने के लिए 1750 लेवल मेरे हिसाब से सही रहेगा। वो अगर निकलता है तो एक आ, अच्छी मूव दिखा सकता है ये काउंटर, तो इस पे फोकस करेंगे। तो मेरे चार्ट स्टडी के ऊपर एक ही फिलहाल स्टॉक रहेगा आने वाले सेशन के लिए, वो है शोभा लिमिटेड। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो जरूर लाइक करें, नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.